जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका parcham classes पर। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं monthly current affair session series की लास्ट सेशन है ये अगस्त मंथ के monthly current affairs का। आ, मैं संदीप बंसल आपका स्वागत करता हूं parcham classes पर। शुरुआत करते हैं आज के न्यूज की। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं finance, appointment, obituaries, important days. ठीक है, तो ये जो मिसलेनियस टॉपिक्स हैं ये सारे कवर हो जाएंगे आज। शुरुआत करते हैं Finance न्यूज से। इसके अलावा आपको सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा all YouTube current affair PDFs 2024 की इंक्लूडेड, जिसमें जनवरी टू दिसंबर 2024 की सारी पीडीएफ्स रहेंगी। बेशक वो डेली पीडीएफ्स हों, डेली Current Affairs की पीडीएफ्स, वीकली, मंथली, सिक्स मंथ और ईयरली पीडीएफ्स जो है यहाँ पर आपको मिलेंगी। वैलिडिटी है एक साल। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हर महीने आपको क्वेश्चन आंसर्स भी मिलेंगे। जो Current Affairs हम डिस्कस कर रहे हैं इसी के बेसिस पे Current Affairs के क्वेश्चंस मिलेंगे। 200 प्लस क्वेश्चंस, 12 ई बुक्स जो है आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर monthly current affair PDF consolidated, PDF English ये भी आपको मिलेगी, जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया। Current affair Raftaar annual subscription, current affair headlines, चार ई बुक्स हैं जिसमें मेन हेडलाइंस कवर की जाएंगी। तो ये टॉपिक्स है जैसा कि हम डिस्कस करते हैं, books and authors, appointment, important days, obituary, state news, national news, international news, ये सारी इस तरीके की आपकी हेडिंग्स रहेंगी जिसमें मेन हेडलाइंस हैं। uh, इसके अलावा PDF bank, PDF of all the YouTube videos यहाँ पर ऐड की गई हैं। 2000 प्लस पीडीएफ हैं जो यूट्यूब पर आपके फ्री सेशंस होते हैं, उनकी पीडीएफ्स को ऐड किया गया है। वैलिडिटी है एक साल के लिए। तो सबसे पहले है आपका the launch of a smart watch. Kotak Mahindra bank जो है in partnership with the tech firm. तो भाई साहब सीधा सीधा आप स्मार्ट वॉच पहनेंगे, उससे आप पेमेंट कर पाएंगे, 5000 तक की पेमेंट कर पाएंगे, पिन की जरूरत नहीं है। ऐसा भी सुनने में आता है, don't know कितना सही है और कब ये होगा कि आप सोचेंगे और पेमेंट हो जाएगी। एग्जैक्टली ऐसा ही कंपनीज भी चाहती हैं कि आप सोचें और पेमेंट हो जाए, ठीक है, तो बीच का जो बैरियर है वो कम से कम हो। अगर आप देखेंगे पिछले कुछ सालों में ऐसा हुआ है कि जो पेमेंट की ऑप्शंस होती थी, मतलब जो स्टेप होते थे वो धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, ताकि आप सीधा सीधा मतलब पेमेंट करने में कोई दिक्कत ना हो आपको, ठीक है जी। तो ये एक उसी तरीके से एक स्मार्ट वॉच है जिसका लगभग प्राइस साढ़े तीन हजार है और आप इसको पहनेंगे और पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका Amazon Pay, Adyen, BillDesk secure cross border payment licence from the RBI. अब देखो अगेन पेमेंट को कैसे सुगम बनाना है, कैसे इजी बनाना है। So payment companies to offer payment in the services in the export import space, ठीक है जी। तो ये क्या करेगा, इंटरनेशनल करेंसी ट्रांजैक्शंस को फैसिलिटेट करेगा for Indian exporters and assist global brands in selling products in India through popular local payment method, ठीक है जी। इसमें अगर आप देखेंगे तो अमेजन पे काफी फेमस है, मोबाइल वॉलेट, ठीक है जी। और एडियन जो है एक नीदरलैंड हेडक्वार्टर्ड कंपनी है, और उसके अलावा बिलडेस्क जो है one of the largest bill processing entities है। तो इन्होंने मिलकर जो है ये RBI cross border payment licence इनको मिल गया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका what is the yen carry trade. ये बड़ा इंटरेस्टिंग न्यूज है, ये मतलब मेरी तरफ से इसको मार्क कर लीजिए क्योंकि मतलब एक अच्छी इंटरेस्टिंग इंक्विजिटिव चीज है जो आपको जानने को मौका मिलेगा। देखो येन कैरी ट्रेड क्या हो रहा है कि जापान में ना जो इंटरेस्ट रेट है वो बहुत ज्यादा लो है। ये एक इकोनॉमी की मतलब किसी भी इकोनॉमी या किसी कंट्री की स्टेज होती है। अगर आप देखेंगे अपने पेरेंट्स से आप पूछेंगे तो आपको बताएंगे कि किसी समय पर जो एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड था या जो भी कह लीजिए गवर्नमेंट का जो प्रोविडेंट फंड था, जीपीएफ था, उसमें 12% ब्याज मिला करता था। आज 7 से 8% के बीच में आपको जो है उसमें ब्याज मिलता है। तो धीरे धीरे जैसे जैसे इकोनॉमीज मेच्योर होती हैं इंटरेस्ट रेट कम आते हैं, ठीक है जी। उसका एक बहुत बड़ा बेसिक रीजन है कि बहुत सारे लोगों के हाथ में पैसा है तो क्रेडिट की डिमांड कंपैरेटिवली कम हो रही है जैसे जैसे इकोनॉमी ग्रो करेगी। अब जापान में जो क्रेडिट है वो लगभग लगभग जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पे आपको मिलता है, ठीक है। बीच में कुछ ऐसा भी समय था कि नेगेटिव में था कि पैसा ले जाओ, ठीक है। तो उस सिचुएशन में कहानी जो है इकोनॉमी आ रखी है जापान की। तो बहुत लोग क्या कर रहे हैं कि जापान से पैसा उठाया, अब जीरो परसेंट पे या मान लो आधे परसेंट पे आपको लोन मिल रहा है, एक परसेंट पे आपको लोन मिल रहा है, ठीक है। सिंपल कैलकुलेशन कर लेते हैं, एक परसेंट पे लोन मिल रहा है, आपने एक परसेंट पे लोन लिया और उससे आपने क्या किया, इंडिया कुछ नहीं किया आपने, कोई कोई एक्टिविटी नहीं की, उस उसको आके आपने इंडिया के बैंक में जमा कर दिया। इंडिया के बैंक में मान लो आपको एफडी पे छह परसेंट मिल रहा है, ये पांच परसेंट क्या हो गया, सीधा सीधा आपका बेनिफिट हो गया, ठीक है। ऑब्वियसली बीच में जो करेंसी को आप जब एक्सचेंज करेंगे तो उसमें भी कुछ लॉस होगा, उसको भी मान लीजिए वो भी, तो अल्टीमेटली आपका क्या हो रहा है, अच्छा खासा आपको प्रॉफिट मार्जिन मिल रहा है, ठीक है। आपने बल्क में पैसा वहां से उठाया और यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिया, या किसी भी और देश में जहां पर आपको लगता है कि इंटरेस्ट रेट ज्यादा है वहां पर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। इसी को बोलते हैं येन कैरी ट्रेड, ठीक है जी। और इससे अब आप कहेंगे कि मतलब दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि अल्टीमेटली कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो रही है, ठीक है। जो कह लीजिए जो ये काम कर रहा है वो सीधा सीधा उस इस डिफरेंट इंटरेस्ट रेट्स का फायदा उठा रहा है। So major stock markets across the world experience this sharpest decline in decades. Possible reasons क्या है? यूएस की इकोनॉमी जो है इंक्रीजिंग और जेट इकोनॉमिक रिसेशन, यूएस की इकोनॉमी बहुत अच्छा नहीं कर रही है जितना कि पहले कर रही थी। जियोपॉलिटिकल टेंशन है, रशिया यूक्रेन वॉर है, इसराइल हमास वॉर है। New global trigger unwinding of the yen carry trade. अब येन कैरी ट्रेड क्या है? Borrowing money in a country with low interest rate और इसको इन्वेस्ट करना in a country with a higher interest rate to make a profit, ठीक है। सिंपल, जैसे मैंने कहा कि जापान से आपने पैसा लिया, इंडिया में छह सात आठ परसेंट है, उस पर आपने आप जाके इन्वेस्ट कर दिया, तो बीच का जो मार्जिन है वो हो गया So investors borrow in a country with low interest rates, the borrowed money is converted into another currency where the interest rates are higher. तो ये इससे जो है सीधा सीधा नुकसान होता है उस देश को। जब Bank of Japan policy kept interest rate at zero percent, ठीक है जी, 2011 से लेकर 2016 तक इंटरेस्ट रेट बीच में नेगेटिव भी चले गए थे, ठीक है। एक एग्जांपल देता हूं, जैसे हम बैंक में पैसे जमा करते हैं तो सेविंग पे किसी किसी को तीन परसेंट मिल रहा होगा, किसी को साढ़े तीन परसेंट, चार परसेंट, ठीक है, तीन से चार percent generally bank interest rate देते हैं। यहां पर उल्टा है, यहां पर आप पैसा रखते हैं तो आपको पैसा देना पड़ता है कि मेरा पैसा है, सेव रख रहे हो आप, ठीक है। यस, बिल्कुल कहानी उल्टी है, ठीक है। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि मतलब मेरा पैसा बैंक रख रहा है और मेरे को ही पैसा देना पड़ रहा है। जी हाँ, आपका पैसा सेफ रख रहा है, ऐसे समझो, ठीक है। जैसे लॉकर में आप जो भी कह लो कि गोल्ड रखते हो, पैसा रखते हो, अपने वैल्यूएबल आइटम्स रखते हो, तो वैसे ही कुछ कहानी है, ठीक है। To stimulate economic activity through low interest rates. Next आपका RBI ask banks to provide short term crop loans to farmers. अब इसमें क्या है, आरबीआई कहता है बैंक्स को कि आप फार्मर्स को, किसानों को लोन दीजिए, ठीक है, प्रायोरिटी बेसिस पे लोन दीजिए। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आती है इंटरेस्ट रेट सबवेंशन। अब ये क्या होता है, इसको समझो कि मान लो बैंक जो है किसान से सात परसेंट जो है ब्याज ले रहा है, ठीक है, इंटरेस्ट रेट ले रहा है। अब आप दो केस हैं, या तो आप फार्मर लोन जो वेव वेव करते हैं कि सारे किसानों का आ, किसान लोन माफ कर दिया। एक है कि एक किसान जो सही में लोन लेके सही बिल्कुल अपनी मेहनत करके सही समय पर लोन वापस कर रहा है, ठीक है, तो किसको किसका लोन माफ होना चाहिए, जो सही समय पर लोन माफ अपना पैसा दे रहा है बैंक को। तो यहां पर उन फार्मर्स को जो सही समय पर अपना लोन वापस कर रहे हैं उनको मोटिवेट करने के लिए, इंकरेज करने के लिए क्या कहते हैं जी, हम आपको तीन परसेंट सबवेंशन दे देंगे। ती, तीन परसेंट सबवेंशन का मतलब कि तीन परसेंट ब्याज आपको वापस कर देंगे। क्या आपने बहुत अच्छा किया, बहुत बढ़िया काम किया, आपने सही समय पर अपना जो है अपना लोन चुकाया, आपको तीन परसेंट वापस, ठीक है। तो आपका नेट इंटरेस्ट रेट क्या हो गया, चार परसेंट हो गया। तो रादर देन जो जिन्होंने अपना लोन लेके कहीं और यूज किया, ठीक है, उन फार्मर्स को ज्यादा इंकरेज किया जाए जो कि सही लोन ले रहे हैं, सही समय पर वापस कर रहे हैं। Okay, so additional interest subvention three percent, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका Google, Amazon and Walmart aim to join RBI digital currency project. So Google, Amazon, Walmart जो है uh, उन्होंने डिजिटल करेंसी जो प्रोजेक्ट है इंडिया का उसको ज्वाइन करने की बात कही है। अच्छा, अभी ना बहुत सारे uh, लोगों को भी क्लियर नहीं है कि ये क्या है, ये ई रूपी क्या है।
एक तो यूपीआई है जो कि आजकल हम सब लोग यूज कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आप सबने जो भी इस वीडियो को देख रहा होगा उसने कहीं ना कहीं यूज किया है। तो यूपीआई क्या है? इंटरफेस है, ठीक है। UPI is like a QR code, basic simple भाषा में समझें तो बहुत सारी एप्स हैं, बहुत सारे अकाउंट हैं, तो उस सिंगल क्यूआर कोड से, सिंगल इंटरफेस से आप किसी भी अकाउंट से किसी भी अकाउंट को पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है जी। ए से बी को, बी से सी को, कहीं से भी कहीं पेमेंट हो सकती है, ठीक है। सो ये क्या है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, इंटरफेस है ये। ई रूपी क्या है या डिजिटल रूपी क्या है? ये इट इज जैसे आपके कह लीजिए वॉलेट में आ, नोट होते हैं, दस रुपए का है, बीस का है, पचास, सौ, पांच सौ का है, तो वैसा ही ई रूपी है या डिजिटल रूपी है, वो आपका डिजिटल वॉलेट में है। अब आप कहेंगे अच्छा ये डिजिटल वॉलेट क्या है, तो एक ई वॉलेट भी तो होता है, जैसे पेटीएम है, अमेजन है, गूगल है, जो भी आप ई वॉलेट्स यूज करते होंगे। तो ये क्या है, ये अलग एक चीज है, एक, एक कह लो कि एक प्राइवेट कंपनी है जो आपको ये सर्विसेज दे रही हैं, बट इस पे आपको इंटरेस्ट रेट नहीं मिलेगा। ये जो डिजिटल रूपी होगा इस पे आपको कोई इंटरेस्ट रेट नहीं मिलेगा। It is as good as the money kept in your wallet, but that money is not now kept in your like physical wallet, that is now in your digital wallet, ठीक है। ये आपके डिजिटल वॉलेट में है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो इस अच्छा अब आप पूछेंगे अच्छा क्यों ऐसा क्यों कर रहा है, मतलब अगर ऑलरेडी यूपीआई है तो इसका एक बेसिक सा फंडा ये है कि कहीं ना कहीं जो कैश है, मान लो पचास रुपए का नोट है, उसकी एक पर्टिकुलर लाइफ होगी, पांच साल दस साल, उसके बाद वो उसका वियर एंड टीयर हो जाएगा। पर जो डिजिटल रुपी होगा उसका कोई वियर एंड टीयर नहीं है, ठीक है। और उससे ये होगा कि धीरे धीरे अगेन हम जो लेस कैश इकोनॉमी है उसकी तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। So that is the idea. तो इसमें जो है fintech companies Google, PhonePe, Amazon, CRED, MobiKwik are looking to join India central banks digital currency project by allowing their users to transact e-rupee by unified payment interface, ठीक है। तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, अब जब आप पेमेंट करते हैं तो अब आपके अकाउंट से दूसरे के अकाउंट में पैसा जाता है, इसमें आपके वॉलेट से दूसरे के वॉलेट में इस तरीके से पैसा जाएगा, ठीक है। जैसे नॉर्मली हम कैश देते हैं तो अपने वॉलेट से निकाल के दूसरे को पैसा दे रहे हैं, वो दूसरा अपने वॉलेट में रख रहा है, ठीक है, कुछ वैसे ही आप समझिए। अब आप फिजिकली नहीं दे रहे, अब आप टेक्नोलॉजी को यूज करके उसको पैसा दे रहे हैं, ठीक। I know थोड़ा सा डिफरेंस है, पर आई होप मैं I am able to convey that the small difference between the two, ठीक है जी। तो ये आपका लॉन्च किया गया था 2022 में, issued by the RBI. So cash versus rupee क्या फर्क है, UPI versus e rupee, bitcoin, bitcoin अलग चीज है, क्रिप्टो करेंसी, इसमें किसी सेंट्रल गवर्नमेंट का, मतलब गवर्नमेंट का या सेंट्रल बैंक का, जैसे इंडिया में आरबीआई है, कोई भी बैंक नहीं है जो इसको कंट्रोल कर रहा है, इसको रेगुलेट कर रहा है, ठीक है। ये डिसेंट्रलाइज्ड है, कौन इसको दे रहा है, क्या है, वो कुछ नहीं पता, ठीक है। ये इसका, यही इसकी फैक्टर, मतलब इसी फैक्टर का, क्रिप्टो करेंसी का ये फैक्टर जो है इसकी वॉलेटिलिटी का कारण है। कब कभी क्रिप्टो करेंसी ऊपर की तरफ भागती है एक तरफ, कभी नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है। बाकी जो करेंसीज हैं वो मोर और लेस आप देखेंगे स्टेबल आपको मिलती है, मतलब बहुत ज्यादा वेरिएशन आपको देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट uh, आपका, so why are fintech companies joining the e rupee project. Okay, तो ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट आपका investment outlay of 27,000 crore project is expected to generate 27,000 direct और इनडायरेक्ट जॉब्स। ये क्या है? टाटा जो है 27,000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट लगाने जा रहा है सेमीकंडक्टर फैसिलिटी, कहां पर? असम में, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं असम के मुख्यमंत्री और रतन टाटा जी, ठीक है। तो ये जो है उनको फैसिलिटेट करते हुए north east India largest investment project जो है आने जा रहा है टाटा के द्वारा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आपका RBI keeps repo rate unchanged at 6.5% for the ninth time in the row. Repo repurchase agreement, short form में सिंपल याद रखना, रेपो रेट क्या होता है? वो इंटरेस्ट रेट जो आरबीआई चार्ज करता है बैंक को पैसा देने के लिए। मतलब बैंक को पैसा चाहिए, वो आरबीआई के पास जा रहा है कि भाई साहब थोड़ा पैसा दो, 500 करोड़ दो, 1000 करोड़ दो, तो कह रहा है ठीक है भाई साहब पैसा दूंगा, साढ़े छह परसेंट चार्ज करूंगा, ठीक है। वो कह रहा है ठीक है जी दे दो, मैं आगे दस परसेंट पे लोन दूंगा, बीच में बैंक का मार्जिन है। This is exactly the model of the bank. अब आप कहेंगे कि अच्छा आरबीआई क्यों पैसा देगा 500 करोड़? तो वो इस बदले में सिक्योरिटीज रखता है, उसके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होते हैं बैंक के पास, वो आरबीआई के पास रख देता है कि भाई साहब आप ये सिक्योरिटी, जैसे आप जाते हैं प्रॉपर्टी के पेपर्स हैं, गोल्ड है, कुछ ना कुछ कोलेट्रल जिसे बोला जाता है, गिरवी रखना, ठीक है। तो ये जो है गिरवी रखा जाता है। सिंपल भाषा में बता रहा हूं, थोड़ी और भी टेक्निकल डिटेल्स हैं, बट अगर आप इस सिंपल पॉइंट को समझ रहे हैं तो दिमाग में कहीं फिट रहेगा कि रेपो रेट क्या होता है, ठीक है जी। नेक्स्ट आता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। जो ये रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट है ये कौन डिसाइड करता है? ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी डिसाइड करती है। छह मेंबर कमेटी होती है, ठीक है जी। ये आपका अमेंड किया गया था to provide a statutory and institutionalised framework for MPC, ठीक है। तो ये आप यहां पर देख सकते हैं आरबीआई गवर्नर, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर, ठीक है, एक official nominated by the RBI board और तीन जो हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स इसमें होते हैं। नेक्स्ट आपका नंदिनी सहकार योजना। सहकार का मतलब कोऑपरेटिव्स, ठीक है। तो ये किसके लिए है? नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के द्वारा women focused framework providing financial assistance. तो वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की बात कर लीजिए, वुमेन कोऑपरेटिव्स, अगर मैं बहुत ही स्पेसिफिक बात करूं तो वुमेन कोऑपरेटिव्स को बढ़ावा देना, उनको फंडिंग करना, project formulation, capacity development to women cooperatives. It aims to improve the socio economic status of women through एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका Hindenburg research alleges SEBI chief, तो सेबी की पहली महिला चीफ माधवी पुरी बुक जो है उन पर आरोप लगाया है किसने, हिंडनबर्ग ने। हिंडनबर्ग ने लगभग 18 महीने पहले भी अडानी एंटरप्राइजेस पर ये आरोप लगाया था। और हिंडनबर्ग क्या है, यूएस बेस्ड एक शॉर्ट सेलर है। अब ये शॉर्ट सेलर क्या होता है ब्रीफ में देखिए, शॉर्ट सेलर जनरली कई बार आप देखते हैं कि मार्केट अप जा रही है, बुलिश मार्केट है, तो जो अपवर्ड मार्केट में इन्वेस्ट करता है उसको बुल कहा जाता है। और एक होता है जो गिरते हुए मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। गिरते हुए मार्केट में इन्वेस्ट करने का मतलब वो पहले से एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि मार्केट 30% गिरेगी, 40% गिरेगी, ठीक है, जिसको बियरिश मार्केट भी कहा जाता है। तो बट ये शॉर्ट सेलर होते हैं, वो पहले से शेयर खरीदते हैं, एक्चुअल शेयर नहीं खरीदते हैं। एक महीने बाद उनको पता है कि 30% शेयर गिरेंगे इसके, तो उसमें they have earned a lot, crore of rupees, ठीक है। तो ये आपका हिंडनबर्ग रिसर्च है, यूएस बेस्ड है, तो उसको लेकर काफी बवाल हुआ इंडिया में, अडानी इंटरप्राइजेस के शेयर काफी गिरे भी, जिसमें उन्होंने बहुत पैसा भी कमाया, बट बाद में कोई रिपोर्ट में ऐसा कुछ नहीं निकला। अब उन्होंने सीधा सीधा आरोप लगाया है सेबी की चेयरपर्सन पर। उन्होंने कहा है कि इनके जो इन्वेस्टमेंट है वो अडानी एंटरप्राइजेस की जो ऑफशोर एंटिटीज है, ऑफशोर मतलब विदेशों में जो एंटिटीज हैं, जो कह लीजिए जो एलिगेशन है कि हवाला के थ्रू जो पैसा बाहर भेजा गया उसमें जो इन्वेस्टमेंट है उसमें इन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट कर रखी है, मतलब सांठगांठ है, सिंपल भाषा में कहें तो ऐसी सांठगांठ है, ऐसा आरोप लगाया गया। दो अगेन इन्होंने उस चीज को जो है क्रिटिक मतलब ऑब्वियसली नेगेट किया और ये कहा कि जो भी हमारी इन्वेस्टमेंट हमने मार्केट में करी है वो इनके सेबी ज्वाइन करने से पहले है, ठीक है, तो कोई भी उसके बाद नहीं है और ये गलत है, झूठ है। But again the idea is के आरोप लगाया, अब इस पे इसको लेकर आपकी पॉलिटिक्स भी हुई, ठीक है, और चर्चा भी हुई कि इस पे इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, ठीक है, तो ये बात कही गई। तो ये आपका Adani group of financial regulatories leading to 10% drop, ये तो कुछ उसमें है, मतलब एक बार के लिए तो बहुत ज्यादा ड्रॉप हुआ था, ठीक है, अराउंड कई जगह 30, 40, 50% तक ड्रॉप हुआ। सो, ये पूरा का पूरा टाइमलाइन है, ठीक है जी, और अभी उन्होंने सेबी चेयरपर्सन पर सीधा हमला किया है। नेक्स्ट आपका RBI launches nation wide RBI 90 quiz for under graduates, क्योंकि आरबीआई के 90 साल पूरे हुए हैं तो उसको लेकर 90 साल 90 इयर्स ऑफ आरबीआई फंक्शनिंग को लेकर quiz. The contest would help create greater awareness about Reserve Bank और financial ecosystem among the students. तो आरबीआई का जो गठन हुआ है वो 1 अप्रैल 1935 को।
Airtel payment bank launched AI facial recognition tool face match, ठीक है जी। सो सिक्योरिटी फीचर ऐड किया गया design to protect customer accounts from fraudulent activities. इसमें क्या है, एडवांस्ड मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स हैं to assess potential threats, activate facial recognition, ठीक है। आजकल बहुत सारी ऐप्स में हो गया, आपने देखा भी होगा कि फेस रिकॉग्निशन करता है फिर वो ऐप खुलता है, ठीक है, वो चीज यहाँ पर भी की गई है। NPCI launches UPI circle for secure payment among the trusted users, ठीक है जी। ये यूपीआई सर्कल क्या है? यूपीआई सर्कल ये है कि डेलीगेटेड पेमेंट्स। इसको ऐसे समझो कि मान लो घर में पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स हैं, ठीक है, जिनको ये टेक्नोलॉजी यूपीआई के थ्रू पेमेंट करना नहीं समझ आता है, वो थोड़ा अवॉइड करते हैं इस चीज को। तो उन्होंने क्या किया, मान लो तो उन्होंने आपको डेलीगेट कर दिया, ठीक है। फॉर एग्जांपल समझो कि आप, आपके पेरेंट्स ने आपको पेमेंट के लिए डेलीगेट कर दिया, तो अब क्या हो सकता है, अब उसमें एक्सेस आपको मिल जाएगा उनके अकाउंट का, पार्शियल एक्सेस भी मिल सकता है, फुल एक्सेस भी मिल सकता है, डिपेंडिंग अपॉन वो आपको क्या एक्सेस देते हैं। आपको जो एक्सेस मिला आप उनके बिहाफ पे पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। मान लो बिजली का बिल है, पानी का बिल है, जो भी है, ठीक है, वो आप उनके बिहाफ पे उनके अकाउंट से पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो वो आपको डेलीगेट कर सकते हैं इन सर्विसेज को। तो ये एक नया चीज लॉन्च किया गया है यूपीआई सर्कल के नाम से, ठीक है, delegate payment responsibility to trusted secondary users, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपका Zomato limited to launch new app district for going out business. अब ये क्या है गोइंग आउट बिजनेस? ऐसे समझो कि जो आपका एक ऐप है बुक माई शो, ठीक है, बुक माई शो पे लोग जो है अपनी टिकट्स बुक करते हैं सिनेमा हॉल्स के लिए। तो ये जितनी भी हैं movies, dining, sports, ticketing, live performances, shopping, staycations, तो ये भी अब जो है जोमैटो शुरू करने वाला है। पहले जोमैटो सिर्फ फोकस्ड था फूड डिलीवरी, अब ये सारी चीजें भी शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो जोमैटो के CEO Deepinder Goyal. CCI raises concern over 8.5 billion dollar Reliance Disney merger, ठीक है। सीसीआई क्या है? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है under the minister of corporate affairs. ये कंपटीशन एक्ट 2002 को इन्फोर्स करता है, promote competition and prevent activities that negatively impact competition, ठीक है। अब जो है ये एस्टेब्लिश हुआ आपका 14 अक्टूबर 2003 को। अब इसका मकसद है फेयर कंपटीशन। देखो जब हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम को अपनाते हैं तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक फेयर कंपटीशन होना चाहिए। अब इनका ये क्या फेयर कंपटीशन का मतलब ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि दो या तीन प्लेयर ही पूरी मार्केट को कंट्रोल कर रहे हैं। मोनोपोली या ओलिगोपॉली नहीं होना चाहिए। मोनोपोली होता है एक प्लेयर है, ओलिगोपॉली है फ्यू प्लेयर्स। तो यहाँ पर रिलायंस और डिज्नी हॉटस्टार जो कि दो बड़े कह लीजिए प्लेयर्स हैं, अगर ये दोनों मर्ज हो जाते हैं, ठीक है, ये इनका कहना है कि सीधा सीधा जो बाकी कॉम्पिटिटर्स हैं वो मार्केट में खत्म हो जाएँगे। और ये जितने भी क्रिकेटिंग ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं, देखो इंडिया में क्रिकेट की लोकप्रियता कितनी है हम सब लोग जानते हैं, और उसके ब्रॉडकास्टिंग राइट्स के लिए बहुत फाइट होती है। और दो बड़े प्लेयर जिनमें हमेशा फाइट रहती है कि किसके पास ये ब्रॉडकास्टिंग राइट्स आएंगे, अगर दोनों मिल जाएंगे तो फिर वो प्रैक्टिकली ये कंट्रोल करने लगेंगे चीजों, ठीक है। तो ये एक कंसर्न रखा गया है कंपटीशन कमीशन के ऑफ इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट आपका Ola becomes only EV maker to secure PLI certification for four electric scooters. अब ये पीएलआई क्या है? Production linked incentive scheme. Production linked incentive scheme क्या होता है? सरकार इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज को बढ़ाने के लिए, सेकेंडरी सेक्टर को बढ़ाने के लिए, ठीक है, आ, क्या कर रही है? प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम दे रही है कि आप इतनी प्रोडक्शन करो, ठीक है, इतनी प्रोडक्शन करोगे, इंडिया में बेचोगे, एक्सपोर्ट्स बढ़ाओगे तो हम आपको इतना कह लीजिए टैक्सेस में बेनिफिट दे देंगे, ठीक है। तो सीधा सीधा प्रोडक्शन से लिंक्ड कर दिया आपका इंसेंटिव, ज्यादा प्रोडक्शन करोगे ज्यादा इन्वेस्ट, ज्यादा इंसेंटिव मिलेगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। वो पेरेंट्स बचपन में बेटा इतने नंबर लाओगे तो ये मिलेगा, कई बार मतलब अल, जो है क्राइटेरिया रख देते हैं कि इतने परसेंट पे ये, इतने परसेंट पे, तो कुछ वैसे ही समझ लीजिए, ठीक है। सो उस एनोलॉजी को आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। Received certification for compliance with the production linked incentive scheme for four products S one Air. ये इतना डिटेल में शायद याद करने की जरूरत नहीं है, अनटिल अनलेस आप अगर कोई uh, कह लीजिए इंश्योरेंस बैंकिंग वाला पेपर दे रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा ये भी चीज इंपॉर्टेंट हो सकती है, पर मोटा मोटा आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है, कि किस ईवी मेकर को या किस कंपनी को ये पीएलआई सर्टिफिकेशन दिया गया है इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के लिए। नेक्स्ट आपका India to launch ULI platform for rural small businesses lending, RBI governor. ये भी एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, मतलब आप मान के चलो मेरी तरफ से आप इसको मार्क कर लो। Unified lending interface, unified lending interface का मकसद क्या है? देखो आ, कई बार हम ये देखते हैं कि इंडिया में बहुत सारे लोग हैं, आ, मतलब देखते क्या हैं, उनको क्रेडिट की डिमांड है, ठीक है, उनको पैसा चाहिए, पर बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन होती है, ठीक है। एक जगह पे बैंक, बैंक में पैसा लेने जाएंगे या किसी भी NBFC non banking financial company से, तो दुनिया भर के डॉक्यूमेंट्स आपसे रखवाएगा, ठीक है, फिर दोबारा से आपकी केवाईसी कराएगा। तो ये जो प्रोसेस है ये अपने आप में टीडीएस है, कितने सारे लोग इसी काम में लगे हुए हैं और बार बार ये प्रोसेस होता है। मान लो आज आपको लोन की जरूरत है दो लाख रुपए की, आप गए लिया, ठीक है जी, फिर आपको पांच साल बाद जरूरत है, फिर दोबारा से डॉक्यूमेंटेशन होगा। अब जैसे यूपीआई है, यूपीआई ने क्या करा, यूपीआई ने एक कॉमन इंटरफेस बना के सारी की सारी पेमेंट को रेवोल्यूशनाइज कर दिया। वैसा ही कुछ यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस करना चाहता है कि जो लोन लेना चाहता है और जो लोन देने वाले हैं, लोन लेने वाला है, मान लो मेरे को लोन लेना है तो आधार चाहिए, फोटो, जो भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए, बैंक जो भी कह लीजिए स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स मांगता है, या मेरा जो क्रेडिट स्कोर है, सारी चीजें हैं, वो एक जगह हो सकती हैं।
तो मेरे को अगर मान लो आज एक बैंक से लोन लेना है और दो साल बाद फिर दूसरे एक और बैंक से लोन लेना है, तो मेरे को हर बार जो है डॉक्यूमेंटेशन करने की जरूरत नहीं है। एक बार सारी चीजें हो गई, वो जो है दूसरे बैंक, हर बैंक के लिए वो काम आ सकता है, ठीक है, हर बैंक जो है वो यूज कर सकता है। I hope you are getting this point. तो ये जो बहुत बड़ा कह लीजिए हमारा आ, समय था और बहुत सारा मैन पावर था जो इसी चीज में लगा हुआ है, इसी चीज को काम कर रहा है, जो बहुत मैकेनिकल काम है और जिसका कोई एज सच कोई बेनिफिट नहीं है, इसको हम कम कर सकते हैं, वो चीज करने की कोशिश की जा रही है और बहुत इजी हो जाएगा। अब आपको मान लो आपको पता है कि बहुत सारी एप्स आ गई हैं खैर आज के समय पर कि आपको लोन लेना है, होम लोन लेना है, तो वो आपको बता देता है कि जी एसबीआई इतना लोन दे रहा है, पीएनबी इतना दे रहा है, इतने परसेंट दे रहा है, तो उसको कंपेयर कर सकोगे आप, ठीक है। अब आपको होम लोन चाहिए, जो भी जिस भी तरीके की क्रेडिट की डिमांड है वो भी आपको पता लग जाएगा, ठीक है जी। तो ये जो है यहाँ पर ये India is going to launch this ULI platform. तो ये किसको हेल्प करेगा? रूरल और स्मॉल बिजनेसेस को खासकर। Tata Power and Tata Power Solar ICICI join hands to finance solar panels purchase, ठीक है जी। So Tata Power Solar Limited ICICI Bank to offer solar unit financing with loans up to 90 lakh. So collateral free loans होगा with tenure up to 5 years and higher loans with collateral up to 20 years. Reliance to commission first solar giga factory this year. तो solar giga factory most valuable company, India's most valuable company plans to commission its first solar giga factory this year Jamnagar में, और सीधा सीधा ग्रीन एनर्जी को अपने कंपोनेंट को बढ़ाना चाहते हैं, ठीक है। Manufacturing of PV module, cells, ingots, polysilicon, glass at single location, ये सारी चीजों की प्रोडक्शन वो वहां पर करना चाहते हैं। Vistara to merge with Air India, ठीक है जी। Vistara will merge with Air India from November 12 when its operations will be carried out by Air India and all booking will be redirected to Air India's website. तो विस्तारा जो कि टाटा के पास था, एयर इंडिया को भी टाटा ने खरीद लिया। टाटा कह रहे हैं कि जी दो दो कंपनियां मैं चला के क्यों करूंगा, सेम बिजनेस है, तो दोनों को मर्ज कर देते हैं, ठीक है जी। ये वैसे पहले से ही पता था, पहले से ही इन्होंने डिक्लेयर भी कर दिया था, बट अब जो है ये कह लीजिए फाइनलाइज हो गया है। Moody's rating raises India GDP growth forecast to 7.2%। अब ये मूडी कौन है? ये मूडी एक कह लो कि एक एजेंसी है, ठीक है, जो रेटिंग देती है अलग अलग देशों को, ठीक है। So it is basically rating agency, और इनका ये कहना है कि इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 7.2% होगी फिस्कल ईयर 24 के लिए, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका बर्कशायर हाथवे, पहली यूएस नॉन टेक कंपनी है, ठीक है, जो कि वॉरेन बफे की है। वॉरेन बफे कई बार इनको हम दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से देखते हैं, बहुत फेमस इन्वेस्टमेंट, मतलब कह लीजिए।
स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने वाले सबसे बड़े प्लेयर माने जाते हैं। और ये पहली नॉन टेक कंपनी है जो कि वन ट्रिलियन डॉलर्स की वैल्यूएशन को रीच कर रही है, जिसमें insurance, transportation, energy, manufacturing, retail. ठीक है, वन ट्रिलियन डॉलर को आप ऐसे समझो कि Indian economy is around 3.8 trillion dollars, मोटा मोटा भी मान लोगे तो चार ट्रिलियन डॉलर। तो इंडियन इकोनॉमी, जितनी इंडियन इकोनॉमी है उसका 25% इज इनकी कंपनी बर्कशायर की जो ये हाथवे है। ठीक है जी, ये कंपनी है इनकी। नेक्स्ट आपका एनपीसीआई लॉन्चेस यूपीआई सर्कल, ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा बीबीपीएस, ठीक है, बी टू बी प्लेटफॉर्म, अब ये क्या है आपका? So Bharat bill pay for business design to streamline business to business transactions. तो बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजैक्शंस के लिए भी, और यूपीआई सर्कल हम मैंने आपको बताया था कि डेलीगेट पेमेंट, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि पेरेंट्स आपको डेलीगेट कर देते हैं तो उनका एक्सेस, उनके अकाउंट का आपको एक्सेस मिल गया, तो वो उसके थ्रू आप जो है पेमेंट्स कर पाएंगे। ठीक है, तो ये चीजें नई नई लाई जा रही हैं। आइडिया क्या है? आइडिया सिर्फ यही है कि डिजिटल ट्रांजैक्शंस को बढ़ाया जाए। ठीक है, ओके। नेक्स्ट आपका E S A F small finance bank launches Inori rupee platinum card. ठीक है, सो कार्ड का नाम इनोरी है, जापानीज वर्ड है जिसका नाम है विश। uh, ये है आपकी फाइनेंस की न्यूज। नेक्स्ट है हमारा Important days. चलिए तो देख लेते हैं एक बार Important days को। पहला है फर्स्ट अगस्त को वर्ल्ड वाइड वेब डे। भाई साहब ये डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है, तो ये उस समय पर बहुत बड़ी बात थी, इंटरनेट नाइंटीज में ये शुरू हुआ था। आपकी मान के चलिए कि तीस साल हुए हैं दुनिया को, एआई आ चुका है, किस लेवल पर जाकर जो है टेक्नोलॉजी जा चुकी है, तो दिस इज द डे. ठीक है, ये मतलब very important world wide web day, आप इस लेक्चर को भी इसी के थ्रू देख रहे हैं। First August world lung cancer day, ठीक है जी, world lung cancer day, close the care gap, everyone deserves access to cancer care. और ये जो नंबर है कैंसर पेशेंट्स का ये लगातार बढ़ता जा रहा है because of many reasons. The one big reason is our kind of food habits, वो भी uh, जो है the first day was observed in 2012। Muslim women's right, तो एक अगस्त को ही world wide world wide web है जिसके थ्रू लंग कैंसर के बारे में और uh, मुस्लिम महिलाओं के राइट्स के बारे में जानकारी दी जा रही है, ऐसे इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आपका वर्ल्ड ब्रेड ब्रेस्ट फीडिंग वीक, ठीक है जी, स्तनपान, uh, खासकर रिसेंट टाइम्स में देखा गया है कि जो ब्रेस्ट फीडिंग ना होने की वजह से बहुत सारे बच्चों में बहुत सारी प्रॉब्लम्स, ठीक है, उनका फिजिकल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, ठीक है, इमोशनल फिजिकल डेवलपमेंट जो है वो रुकता है और उसका इंपैक्ट जो है वो लॉन्ग टर्म में देखा जाता है। ठीक है, तो डब्ल्यू एच ओ ने कैंपेन भी चलाया था कि छह महीने तक बच्चे, मतलब जब तक बच्चा छह महीने का नहीं होता, exclusive mother feed, nothing else, not even water is required. ठीक है, so that should be given, और ये जो है हर बच्चे का हक है जो कि उसको मिलना चाहिए।
नेक्स्ट आपका theme for 2024 is closing the gap, breast feeding support for all. Next आपका ऑर्गन डोनेशन डे एंड उसके बाद आपका आता है फ्रेंडशिप डे, ठीक है जी। फर्स्ट संडे ऑफ अगस्त को ये आता है, ये एग्जैक्टली फोर्थ अगस्त नहीं है, ये फर्स्ट संडे ऑफ अगस्त है। Okay, international traffic light day, so traffic light, अच्छा रेड लाइट स्टॉप के लिए क्यों यूज होती है, ये आज का क्वेश्चन है, आपका पहला क्वेश्चन है। हम कहते हैं ना रेड लाइट आ गई स्टॉप कर लो, रुक जाओ, क्यों रेड लाइट ही क्यों यूज की जाती है, बाकी और कोई लाइट क्यों नहीं यूज की जाती? कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप लिखेंगे। सिंपल सा रीजन है, बट साइंस का एक बेसिक सा कंसेप्ट है। Okay, Hiroshima day, very famous, rather infamous, Hiroshima Nagasaki, ठीक है। Little boy and fat man, ठीक है, हिरोशिमा नागासाकी, तो इसको ऐसे याद रखना, पहले लिटिल बॉय बॉय है, फिर वो बड़ा होके फैट मैन बन गया, तो पहले लिटिल बॉय फेंका गया हिरोशिमा पर 6 अगस्त को, 9 अगस्त को नागासाकी पे फैट मैन को फेंका गया, और उसी के बाद जो है आपका वर्ल्ड वॉर टू की खत, मतलब खत्म होता है। ऑफिशियली 15 अगस्त 1945 को जापान जो है सरेंडर करता है, और इसी चीज को कमेमोरेट करने के लिए 15 अगस्त को ही कमेमोरेट करने के लिए भारत को आजादी जो है वो 15 अगस्त को दी जाती है। तो यहां पर आपका एक और फैक्ट आता है कि भारत को आजादी जो है 15 अगस्त को ही क्यों मिली, 15 अगस्त का ही दिन क्यों चुना गया, क्योंकि वो इस दिन को कमेमोरेट करना चाहते थे ब्रिटिशर्स, क्योंकि इसी दिन जो है जापान ने सरेंडर। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट आपका national handloom day, so award catalogue, coffee table book, Parampara sustainability in handlooms. So सीधा सीधा हैंडलूम्स को प्रमोट करना, ठीक है जी, in handloom traditions of India. Next आपका नेशनल जैवलिन डे, ठीक है जी, टोक्यो ओलंपिक्स में 7 अगस्त को ही हमें वो मिला था, ठीक है, गोल्ड मिला मिला था, नीरज चोपड़ा जीत के आए थे। उसी चीज को कमेमोरेट करने के लिए नेशनल जैवलिन डे 7 अगस्त को मनाया जाता है, मतलब तब से शुरू किया गया। क्विट इंडिया मूवमेंट डे, ठीक है, 1942 को, ठीक है जी, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। नागासाकी डे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। International day for world's indigenous people, तो इसी से आप याद रख सकते हो कि जो स्थानीय लोग हैं वो खत्म हो गए, मास लेवल पर डिस्ट्रक्शन हुआ। Protecting the rights of indigenous people in voluntary isolation and initial contact. तो सीधा सीधा जो स्थानीय लोग हैं, रिसेंटली uh, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने कहा भी था कि जो ऑस्ट्रेलिया के इंडिजीनियस ट्राइब्स थी उनको खत्म कर दिया गया, मतलब यूरोप के जितने यूरोपियंस आए वहां सेटल हो गए और जो वहां के स्थानीय लोग थे वो काइंड ऑफ माइनॉरिटी में चले गए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है to save the indigenous people. National book lovers day 9 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है जी। द वेरी सिंपल रीजन के बुक कल्चर को आज के टाइम पे और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आज के टाइम पे सब लोग ये रील्स देख रहे हैं, शॉर्ट्स देख रहे हैं, तो it is very important that one should read books. World biofuel day, sustainable biofuel, reducing waste, feeding energy.
नेक्स्ट आता है आपका world lion day, international youth day. तो यूथ लॉयन थोड़ा रिलेटेबल है। फ्रॉम क्लिक्स टू प्रोग्रेस, वो कह रहे हैं भाई साहब क्लिक से थोड़ा बाहर निकलें, ठीक है। Youth digital pathways for sustainable development, अब जब मान ही लिया है कि डिजिटली यूथ चल रहा है। सो नेक्स्ट आपका वर्ल्ड एलिफेंट डे, ठीक है, साथी मेरा हाथी, तो यूथ कह रहा है, ठीक है, यूथ में साथी दोस्ती यारी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो दोस्ती यारी किससे है? हाथी, हाथी मेरा साथी, ठीक है, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। International left handers day, world organ donation day. So world organ donation day be the reason for someone smile today. तो आप देख लीजिए चलिए कि एक जमाना था, आज भी है टू एन एक्सटेंट, बट एक समय पर बहुत ज्यादा था कि कोई लेफ्ट हैंडर होता था तो उसके लिए बहुत बड़ी दिक्कत रहती थी, ठीक है, तो उसको कोशिश किया जाता था, उसको अच्छा नहीं माना जाता था, ठीक है। Partition horrors remembrance day in India fourteen August, और मलयालम न्यू ईयर होता है आपका, और उसके बाद independence day in India fifteen August, ठीक है जी, आई थिंक सबको पता है इसके बारे में, विकसित भारत, और day of assumption of the Virgin Mary. And next आपका सत्रह अगस्त को इंडोनेशिया इंडिपेंडेंस डे। अब मेरे को दूसरा क्वेश्चन आपका आज का, इंडोनेशिया को इंडिपेंडेंस जो है किस देश से मिली, मतलब कौन सा देश था जो यहाँ पे रूल कर रहा था इंडोनेशिया में, ठीक है। गैबन इंडिपेंडेंस डे अफ्रीका में है, मतलब गैबन देश जो है, एक रेखा है जो यहां से गुजरती है। तीसरा क्वेश्चन, गैबन से कौन सी रेखा गुजरती है? तीन ऑप्शन है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा, इक्वेटर, भूमध्य रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन या मकर रेखा। कौन सी रेखा जो है यहां से गुजरती है? वर्ल्ड फोटोग्राफी डे या D none of the above, वो भी ऑप्शन है, ठीक है जी, चार ऑप्शन हो गई, ठीक है। Entire day, world humanitarian day, ठीक है जी, एक्ट फॉर ह्यूमैनिटी, संस्कृत दिवस, ठीक है जी, संस्कृत दिवस उन्नीस अगस्त को, इंडियन अक्षय ऊर्जा डे। इसमें देखो जो बहुत ही ज्यादा स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट होगा वो मैं बताऊंगा आपको, ठीक है, आ, क्योंकि हर महीने बहुत सारे डेज हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चों को लगता भी होगा कि इतने सारे डेज हैं, मतलब हर दिन कोई ना कोई डे है, कैसे याद रखेंगे। तो एक बार just go through the list, और जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा उसको मैं बहुत स्पेसिफिकली बताऊंगा। जैसे हिरोशिमा नागासाकी डे है, क्विट इंडिया मूवमेंट डे है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओके, वर्ल्ड मॉस्किटो डे, सद्भावना दिवस, world mosquito day, international day for remembrance और tribute to the victims of terrorism. So victims of terrorism as peace of advocates important है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। International day commemorating the victims of acts of violence based on religion और बिलीफ। सो देन आपका slave trade and its abolition, ठीक है, स्लेव ट्रेड। तो ये देखो आपके इक्कीस, बाईस, तेईस, ठीक है, पहले टेररिज्म को, फिर जो रिलीजन बेस्ड वायलेंस है उसको, बिलीफ बेस्ड वायलेंस है, स्लेव ट्रेड और उसको अबॉलिश करना, European day of remembrance for victims of Stalinism and Nazism, ठीक है, नाजी नाजी या स्टालिनिज्म से जो यूरोप को नुकसान हुआ है उसको याद कर रहे हैं, तो 21, 22, 23, ठीक है, तो रेगुलर उसमें है। देन आपका 23 अगस्त को नेशनल स्पेस डे, बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। So touching life while touching the moon, India space saga. Last year हमने मून को टच किया तो उसी चीज को कहीं कहीं ना कहीं कमेमोरेट किया गया। World water world water week, bridging the borders, water for a peaceful and sustainable future, again important है, ठीक है जी, क्योंकि पानी एक ऐसा रिसोर्स है जो लगातार पोर्टेबल वाटर, पीने लायक या यूज करने लायक पानी धीरे धीरे कम होता जा रहा है। Women's equality day 26 August, national sports day again important, ठीक है जी, 29 अगस्त, और उसके बाद आपका international day against nuclear test, small industry day, international day of victims of enforced disappearance, not that much importance, but ये आपका नेशनल स्पोर्ट्स डे इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड वाटर वीक इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम Appointments पे। तो पहला है senior IPS officer Daljit Singh Chaudhary, इनको बनाया गया है डीजी बीएसएफ। इससे पहले डीजी एसएसबी की ड्यूटी कर रहे थे, एडिशनल चार्ज इनको दिया गया था पहले बीएसएफ का, और जो बीएसएफ के डीजी थे नितिन अग्रवाल, उनको रिपेट्रिएट किया गया उनके पेरेंट कैडर केरल में, ठीक है जी। और जो है इन इन्होंने इनको चार्ज मिला है दलजीत सिंह चौधरी, इनको मिला है डीजी बीएसएफ का चार्ज। उसके बाद Shalini Singh again senior IPS officer, DGP बनी है पुडुचेरी की, ठीक है, डीजीपी बनी है पुडुचेरी की। और संजीव रैना आईटीबीपी के एडिशनल डायरेक्टर जनरल बने हैं। देखिए आपका एक एग्जाम होता है central armed police forces assistant commandant direct entry, तो उसमें जो असिस्टेंट कमांडेंट्स होते हैं वो आपका deputy commandant, second in command, commandant, इस तरीके से प्रमोट होते हुए आईजी या एडिशनल डीजी रैंक तक जाते हैं, मैक्सिमम एडिशनल डीजी रैंक तक जाते हैं। तो यहाँ पर पहले नॉन आईपीएस, दूसरी बार ऐसा हुआ है कि कोई नॉन आईपीएस ऑफिसर आईटीबीपी में, आईटीबीपी में दूसरे नॉन आईपीएस ऑफिसर हैं संजीव राणा, जो कि एडिशनल डीजी बने हैं, ठीक है। इससे पहले 2020 में एम एस रावत बने थे, जो संजीव राणा है वो आईजी थे आईटीबीपी में, central sector headquartered in Bhopal, अब जो है वो एडिशनल डीजी बन गए हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका दलजीत सिंह चौधरी ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। राजविंदर सिंह भाटी जो है ये बने हैं DG CISF, central industrial security force, ठीक है जी। और सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स जो कि मेट्रोज में, एयरपोर्ट पे इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट्स को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। अगेन ये भी आपका एक सीएपीएफ है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है। Vice admiral C R Praveen Nair took over as a commandant Indian naval academy. So देखिए एक कमांडेंट रैंक है आपका जो सीएपीएफ में यूज होता है। दो चीजें होती हैं, एक रैंक होता है और एक डेजिग्नेशन होता है, दोनों को थोड़ा समझिएगा। ये वाइस एडमिरल है, ठीक है, रैंक है, ठीक है, एक डेजिग्नेशन होता है, डेजिग्नेशन हो गया जैसे यहां पर कमांडेंट।
ठीक है, तो थोड़ा दोनों में डिफरेंस है। रैंक हो गया जो जैसे आप मान लो इंस्पेक्टर है, असिस्टेंट कमांडेंट, डिप्टी कमांडेंट या एसीपी, डीसीपी, जो भी आप फोर्स को समझते हैं उसका रैंक समझ सकते हैं। या आर्मी में हम कहते हैं कि लेफ्टिनेंट है, कैप्टन है, मेजर है, लेफ्टिनेंट कर्नल है, कर्नल है, तो ये रैंक्स हो गए। एक होता है डेजिग्नेशन, ठीक है, जिसको आप हेड कर रहे हैं, ठीक है, जो वहां पर डायरेक्टर जनरल या जो भी, जैसे ये एग्जांपल है आपका यहाँ पर रैंक और डेजिग्नेशन का। Senior IPS officer B Srinivasan was appointed as the DG of National Security Guard. Again senior IPS officer, उनको डीजी बनाया गया है एनएसजी का, ठीक है। इससे पहले जो है वो DG Bihar police academy Rajgir Bihar में थे और अब उनको डीजी बीएस डीजी एनएसजी बनाया गया है। एनएसजी जो है 1986 में इसका गठन हुआ था, एलीट काउंटर टेररिज्म फोर्स है, 22 सितंबर 1986 को एग्जिस्टेंस में आई थी। It is one of the seven CAPFs और it is under the Union Minister of Home Affairs और इसका मोटो है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका lieutenant general Sadhana Saxena Nair becomes the first woman DG medical services. तो ये पहली बार एक महिला जो है डीजी मेडिकल सर्विसेज बनी है आर्मी में। सो ठीक है जी, so first woman to hold this prestigious position in Indian Army's medical services. Next आपका एयर मार्शल तेजेंद्र सिंह जो है वो बने हैं deputy chief of air staff. So वायुसेना मेडल मिला था 2007 में, अति विशिष्ट सेना सेवा मेडल जो है इनको 2022 में मिला। Chief of defence staff general Anil Chauhan हैं, आर्मी जनरल उपेंद्र द्विवेदी, ठीक है जी, naval staff admiral D K Tripathi, chief of air staff air chief marshal V R Chaudhari और उसके बाद आपका डिप्टी डिप्टी चीफ, ठीक है, of army, deputy chief of navy, और ये हो गया आपका deputy chief of air force. Next आपका लेफ्टिनेंट जनरल विकास लाखरा जो है उनको बनाया गया है डीजी ऑफ असम राइफल। देखो असम राइफल में जो ऑफिसर में कह लीजिए जो भी ऑफिसर्स होते हैं वो इंडियन आर्मी के ऑफिसर्स रहते हैं। असम राइफल की जो पोजीशन है वो इंटरेस्टिंग है, एडमिनिस्ट्रेटिवली एमएचए के अंतर्गत आता है, ऑपरेशनली डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। ऑफिसर रैंक पे जो भी ऑफिसर्स होंगे वो आर्मी के ऑफिसर्स होंगे। जो ओआरस में अदर रैंक्स पे और जेसीओ रैंक पे होता है वो होते हैं आपका जो असम राइफल खुद रिक्रूट करते हैं, ठीक है, उसका उनका रिक्रूटमेंट अलग होता है। तो ये थोड़ा सा अलग है। जैसे सीएपीएफ में जो कह लीजिए डीजी हैं वो कौन बनते हैं, वो बनते हैं आपके आईपीएस ऑफिसर। असम राइफल में जो कह लीजिए डीजी बनते हैं वो बनते हैं आर्मी ऑफिसर, ठीक है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, ध्यान रखना, ठीक है। सो इसको सेंटिनल्स ऑफ नॉर्थ ईस्ट भी कहा जाता है। हेडक्वार्टर कहां पर है? शिलोंग, मेघालय में। नेक्स्ट आपका MHA appoints DGP R R Swain as the full time DGP of Jammu Kashmir. तो गृह मंत्रालय ने पहले ही एक्टिंग डीजीपी की ड्यूटी कर रहे थे, अब इनको फुल फ्लैश डीजीपी बना दिया गया है जम्मू कश्मीर का। विनय कवात्रा जो कि फॉरेन सेक्रेटरी थे वो बन गए हैं इंडियन एम्बेसडर टू यूएस। ये पोस्ट खाली पड़ी थी काफी समय से, जो इंडियन एम्बेसडर टू यूएस, क्योंकि जो तरनजीत सिंह संधू हैं, इन्होंने, इनका रिटायरमेंट हुआ, इन्होंने बीजेपी पार्टी ज्वाइन की, इलेक्शंस भी लड़े, और तब से जो है पिछले कुछ महीनों से ये पोस्ट खाली थी। तो अब जो है विनय मोहन कवात्रा जब रिटायर हुए, मतलब अपनी सर्विस से, तब इनको दोबारा से जो है इंडियन एम्बेसडर टू यूएस भेजा गया है। ठीक है, नेक्स्ट आपका P Harish named India's representative to UN in New York. So इससे पहले रुचि रुचिरा कंबोज थी जो कि पहली महिला बनी थी permanent representative to United Nations. अब जो है कह लीजिए अपॉइंट किया गया है पी हरीश जी को। नेक्स्ट आपका senior IAS officer TV Somanathan appointed cabinet secretary, senior most IAS officer in India. ठीक है, 87 बैच के तमिलनाडु कैडर के ऑफिसर हैं। ठीक है, current finance secretary as the new cabinet secretary for two year term. इसके अलावा अगर हम देखें सो कैबिनेट सेक्रेटरी पहले राजीव गौबा थे, अब जो है टीवी सोमनाथन होने जा रहे हैं। Home secretary Ajay Bhalla to be replaced by Govind Mohan और फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री। ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके सेक्रेटरीज हैं। Senior IAS officer Govind Mohan appointed as the new union home secretary. ऐसे समझो कि कैबिनेट सेक्रेटरी के बाद अगर जो सबसे पावरफुल पोस्ट मानी जाती है, ठीक है, आईएएस ऑफिसर्स में, ठीक है, सेक्रेटरी सेक्रेटरीज में, तो दैट इज होम सेक्रेटरी. ठीक है, so as a next union home secretary, so जो अजय कुमार भल्ला थे वो पांच साल से यूनियन होम सेक्रेटरी थे। ठीक है, अब जो है इनको बनाया गया है। नेक्स्ट आपका senior IAS officer Rahul Naveen appointed as the director of ED. ठीक है, डायरेक्टर ईडी बनाए गए हैं। So acting ED Rahul Naveen appointed as a full time director of federal anti money laundering agency for a period of two years, his predecessor Sanjay Kumar Mishra. ED की बात करें तो ये एक इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है जो कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। May 1956 when an enforcement unit was formed for handling exchange control, specially the foreign exchange foreign exchange regulation act, जो कि बाद में फेमा बन गया था, फेरा से फेमा हो गया था, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। और the unit was renamed as enforcement directorate. Nodal ministry कौन सी है? Ministry of revenue, ministry of department of revenue, ministry of finance. Objective क्या है? फेमा को इंप्लीमेंट करना, पीएमएलए सबसे important, prevention of money laundering act and fugitive economic offenders act. सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है ये, ठीक है, खासकर अगर आप यूपीएससी या स्टेट पीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं तो ये डेफिनेटली आपका क्वेश्चन बनता है कि इनमें से कौन सा एक्ट जो है ईडी इंप्लीमेंट नहीं करती है या करती है, one two three two three, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपका बनता है। IAS officer Amritlal Meena appointed as new chief secretary of Bihar, ठीक है जी। और खासकर जो भी बिहार पीसीएस दे रहे हैं या बिहार का कोई एग्जाम दे रहे हैं उसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एज सच चीफ सेक्रेटरी नहीं पूछा जाता सेंट्रल लेवल के एग्जाम्स में। Government appointed C S Shetty as the chairperson of SBI. So C S Shetty को बनाया गया है chairperson of country's biggest lender SBI, ठीक है, सबसे बड़ा बैंक है आपका, ठीक है, SBI State Bank of India. State Bank of India की अगर थोड़ा सा टाइमलाइन को देखें, बैंक ऑफ कैलकाटा 1806 में बना था, 1809 में इसको नाम जो है बैंक ऑफ कैलकाटा से बैंक ऑफ बंगाल कर दिया गया। फिर 1821 में क्या किया, सॉरी 1921 में ये जो बैंक है आपका, ठीक है, इसको इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना दिया गया, Bank of Bombay, Bank of Bengal और बैंक ऑफ मद्रास को मर्ज कर दिया गया, ठीक है, मर्ज कर दिया गया। और उसके बाद जो है आरबीआई 1935 में आरबीआई बनता है। आजादी के बाद 1955 में ये जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया है इसको रीनेम करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नाम रखा जाता है, ठीक है जी। NPCI spins off BHIM into separate entity, ठीक है, Lalita Nataraj appointed as CEO. So National Payment Corporation of India जो आपका, जो हम यूपीआई की बात करते हैं तो वो भीम को भी रन करता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक नई एंटिटी बना दी गई है, उसको सेपरेट कर दिया गया है, एनपीसीआई भीम सर्विसेज लिमिटेड, ठीक है। तो फॉर्मर बैंक बैंकर ललिता नटराज अब जो है वो इस सब्सिडरी को हेड करेगी। नेक्स्ट आपका देखो ये वाली जो पर्टिकुलर न्यूज है ना, ये थोड़ा बैंकिंग और फाइनेंस वाले जो पेपर दे रहे हैं, ठीक है, जो बैंक्स के पेपर दे रहे हैं, फाइनेंस के, इंश्योरेंस कंपनीज वाले जो पेपर हैं वो दे रहे हैं, उनमें ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा specifically. RBI has approved reappointment of Inderjit Kamotra as a MD and CEO of Unity Small Finance Bank for two years, ठीक है, दो साल के लिए इनका अपॉइंटमेंट बढ़ाया गया है। Sanjay Shukla assumes charge of MD of National Housing Bank, ठीक है, MD and CEO of, previously he was MD and CEO of Centrum Housing Finance Limited. RBI ने अपॉइंट किया है S Sukumaran Nair as the MD and CEO of Tamil Nadu Mercantile Bank, ठीक है। So his last assignment was Deputy Managing Director, Chief Credit Officer of State Bank of India. Next आपका doctor Grinson, again again notice कि ये सारी न्यूज स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट है उन एग्जाम्स के लिए जो मैंने आपको बताया, banking, finance, insurance. Grinson George appointed director of ICAR CMFRI, so former head of marine biodiversity environment management division, Central Marine Fisheries Research Institute, uh, assumed the charges of director of CMFRI. Satish Kumar from IRMS, इनको अपॉइंट किया गया है chairperson and CEO of railway board, ठीक है। इससे पहले जो चेयरपर्सन थी वो थी आपकी जया वर्मा सिन्हा, और ये पहली महिला थी जो रेलवे बोर्ड की चेयरपर्सन बनी थी, ठीक है। तो इसके बाद जो है सतीश कुमार, उनका टेन्योर पूरा हो गया है, सतीश कुमार जो है उनको नया चेयरपर्सन एंड सीईओ बनाया गया है। नेक्स्ट आपका सतीश झा जो है उनको बनाया गया है CMD of Eastern Coal Fields Limited, ठीक है, लार्जेस्ट कोल प्रोड्यूसर है वेस्ट बंगाल में।
Ashok Kumar Singh takes over charge of director general ESIC. So IAS officer हैं, डायरेक्टर जनरल बनाया गया है एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का under the ministry of labour and employment. ठीक है जी। He worked as a principal secretary at water resources minister. Next आपका Raj Kumar Chaudhary appointed as the CMD of NHPC limited. ठीक है जी, उनको chairperson director of NHPC, so that is the National Hydro Electric Power Corporation Limited. Headquarter कहां पर है? फरीदाबाद। सेबी ने अपना अप्रूवल दे दिया है for the appointment of Praveena Rai as the MD CEO of Multi Commodity Exchange of India. Important है ये सारे एग्जाम्स के लिए। एक पॉइंट हमेशा ध्यान रखना, भारतीय महिलाएं इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर किसी भी इंपॉर्टेंट पद को जब कह लीजिए पे बैठती हैं, हासिल करती हैं, बैठती हैं, तो वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, लगभग लगभग जितने भी एग्जाम्स हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये आपका एस्टेब्लिश किया गया था 1988 में कि मल्टी कमोडिटी, ये Multi Commodity Exchange of India Limited क्या है, कमोडिटीज में जो है ट्रेडिंग करना, या सिंपली कहें तो कमोडिटीज में फ्यूचर ऑप्शंस। पहले से आपने कई बार सुना होगा कि फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। इस सेशन में अगर मैं डिटेल में जाऊंगा फ्यूचर एंड ऑप्शंस, थोड़ा सेशन अगेन एक्सटेंड हो जाएगा। द सिंपल आइडिया इज कि पहले से ही डिसाइड हो जाता है कि इस पर्टिकुलर प्राइस पे खरीदा या बेचा जाएगा पर्टिकुलर टाइम में, फ्यूचर की पर्टिकुलर डेट में। ठीक है, तो इसमें बहुत सारे लोगों को फायदा भी होता है, नुकसान भी होता है। ठीक है, तो उसके लिए है आपका Multi Commodity Exchange of India. तो ये जितनी भी ट्रेडिंग है ये वहीं पर होती है। Okay, Boeing has announced the appointment of Kelly Ortberg as the new president and MD and CEO. ठीक है जी, DBS appoint Tan Shu Shan as the first female CEO. So इसमें पहले जो है पीयूष गुप्ता थे सीईओ। ठीक है, who has led the South East Asia's biggest bank for 14 years. अब जो है बनाया गया है यहां पर तान शू शान को। ठीक है जी, first female chief executive, also the first to be appointed from within the ranks of the banks. Okay, next आपका Cognizant appoints Rajesh Warrier as the head of global ops CMD India. ठीक है जी, सो इनको हेड ऑफ ग्लोबल ऑप्स बनाया गया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका Laurent Freixe appointed as the new chief executive officer of Nestle. ठीक है, नेस्ले के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है बनाए गए हैं। श्रीराम कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड ने अनाउंस किया है appointment of Subhashree as the managing director and chief executive officer. ठीक है जी, तो श्रीराम कैपिटल में मैनेजिंग एमडी एंड सीईओ बनने जा रही हैं सुभाश्री। नेक्स्ट आपका आईटी इंडस्ट्री बॉडी नैसकॉम बहुत इंपॉर्टेंट, ये आपका इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा point. Sindhu Gangadharan MD SAP Labs Limited as its chairperson. तो ये नैसकॉम क्या है? National Association of Software and Service Companies. ठीक है, तो she will succeed Rajesh Nambiar और जो है ये सिंधु गंगाधरन। ठीक है जी।
ओके, नेक्स्ट आपका Bob Rae elected as a president of United Nations Economic and Social Council. तो ये कनाडा के एम्बेसडर हैं, कनाडा एम्बेसडर टू यूएस, इनको एक साल के लिए ये चुना गया है। United Nations Economic and Social Council का हेड चुना गया बॉब रे, ठीक है, बाप रे, ठीक है, थोड़ा ऐसा बाप रे वाली फीलिंग आ रही है। Anyways, ICC International Cricket Council to get new female director as Indra Nooyi six year term ends. तो छह साल का जो टेन्योर है इनका as an independent director in International Cricket Council वो खत्म हो गया। चेयरपर्सन है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रही हैं पेप्सिको की 2006 से लेकर 2018 तक। नेक्स्ट आपका यूनियन मिनिस्टर चिराग पासवान जो है re-elected as national president of Lok Janshakti Party Ramvilas for the next five years. Political news है, chairperson of Mahindra Group Anand Mahindra was appointed as the chairperson of newly established Young India Skills University in Telangana. अगर आपको याद हो हमने ये न्यूज पढ़ी थी स्टेट न्यूज वाले सेक्शन उसमें, इसी मंथ की सीरीज में हमने ये जो है यंग इंडिया स्किल्स यूनिवर्सिटी कहाँ बनने जा रही है, तेलंगाना में, और उसके चेयरपर्सन जो है कौन होंगे, वो आपका आनंद महिंद्रा। ठीक है जी। नेक्स्ट आपका Obituaries को देख लेते हैं। So former Kerala state hockey player A V Rajagopal, उनका देहांत हुआ अलप्पुआ में, केरल में। He was 73। Legendary Indian cricketer Anshuman Gaekwad India Indian cricket team के कोच भी रहे हैं, सिलेक्टर रहे हैं। He passed away at the age of 71 और 75 से 87 तक जो है ये भारतीय टीम के लिए खेले हैं। ठीक है। नेक्स्ट आपका former five time Lebanese prime minister Salim Hoss passes away, he was 94। Lebanon की बात करें तो आजकल जो इजराइल और हमास का युद्ध चल रहा है उसमें लेबनान भी शामिल है। ठीक है, मतलब इजराइल और लेबनान भी आपस में एक दूसरे पर फायरिंग कर रहे हैं, क्योंकि लेबनान जो है प्रिंसिपली सीधा सीधा इजराइल और पैलेस्टीन को सपोर्ट करता है। ठीक है जी। ओके, नेक्स्ट आपका ex Meghalaya CM Salseng C Marak passes away. So Meghalaya के पहले मुख्यमंत्री जिन्होंने पूरा पांच साल का टेन्योर पूरा किया था, मतलब पूरा पांच साल कंप्लीट किए थे अपने, तो इन 1993। नेक्स्ट आपका renowned DRDO scientist doctor Ram Narayan Agarwal, जिनको फादर ऑफ अग्नि मिसाइल्स कहा जाता है। ठीक है, फादर ऑफ अग्नि मिसाइल्स कहा जाता है। 84 में इनका एट द एज ऑफ 84 इनका देहांत हुआ। So father of Agni missiles and first programme director of Agni missiles, इनको अग्नि मैन भी कहा जाता था। ठीक है, led the Agni missiles programme from his inception in 1983 until his retirement in 2004. So development of various version of Agni missile. So father of Agni missiles doctor Ram Narayan Agarwal. Range, Agni missiles की रेंज की बात करें 700 टू 800 टू 2000, तो ये आपका डिफरेंट रेंजेस अग्नि 5 तक। ठीक है, ओके। इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया 2004 में by the prime minister of India for his contribution to aerospace and Agni missile programme. DRDO technology leadership award भी दिया गया, पद्मश्री दिया गया 1990 में और पद्म भूषण दिया गया दो हज़ार दो हज़ार में।
ठीक है जी। नेक्स्ट आपका Indian coast guard director general Rakesh Pal, ठीक है जी, ट्वेंटी फिफ्थ डायरेक्टर जनरल, ये सर्विंग डायरेक्टर जनरल थे, ठीक है, इंडियन कोस्ट गार्ड के, और इनका देहांत हो गया। Established in 1978, Coast Guard Act 1978, and operates under the Ministry of Defence. Coast Guard जो है काइंड uh, ऑफ आप कह सकते हैं कि जैसे नेवी uh, है, that is like defence force, और this is acting as a paramilitary force, ठीक है, mainly looking after the coast of India, ठीक है, territorial waters. Former chief of army staff general Sundararajan Padmanabhan passes away, so also served as chairperson of chief of staff committee. Next आपका former Kerala Kerala acting chief justice passes away, VP Mohan Kumar acting chief justice of Kerala and acting chairperson of Kerala state human rights commission जो है उनका भी देहांत हो गया है। फॉर्मर यूट्यूब सीईओ सुजान वॉजकी, ये काफी फेमस कह लीजिए यूट्यूबर, मतलब you not YouTuber sorry, YouTube की मतलब बहुत फेमस एग्जीक्यूटिव रही है। यूट्यूब जो आज के समय पर यूट्यूब बना है उसका बहुत बड़ा श्रेय इनको जाता है। So one of the Google's uh, earliest employees has passed away at the age of 56. One of the most prominent women in tech stepped down from her role at YouTube in 2023 uh, at a position she held for nine years. Nobel Prize winning physicist uh, T. Tsung Dao Lee passed away. So ये जो फिजिसिस्ट हैं, second youngest scientist to receive a Nobel Prize, uh, उनका 97 की एज में देहांत हो गया है। और जो रॉबर्ट ओपेनहाइमर है, अभी रिसेंटली अगर आपको याद हो ओपेनहाइमर मूवी को जो है ऑस्कर अवार्ड मिले थे, तो रॉबर्ट ओपेनहाइमर जिनको फादर ऑफ एटॉमिक बम कहा जाता है, उन्होंने इनकी बहुत प्रेज की थी। उन्होंने कहा था कि one of the most brilliant theoretical physicist जो है अपने समय के ये रहे हैं। के नटवर सिंह जो कि देश के कह लीजिए विदेश मंत्री रहे हैं, ठीक है, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर रहे हैं, उनका देहांत हो गया है at the age of 93। So he was awarded Padma Bhushan in 1984। He was the foreign minister in UPA 1, also served as the India's ambassador to Pakistan also. Former West Bengal chief minister Buddhadeb Bhattacharya passed away, ठीक है, CPM communist party of Marxist, सन 2000 से लेकर 2011, ठीक है, 2011 में ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री बनती हैं। उससे पहले, ठीक है, लगभग 11 साल तक जो है मुख्यमंत्री, 34 साल जो 1977 से लेकर 2011 तक 34 साल पश्चिम बंगाल में लेफ्ट का रूल रहा है, उसमें लगभग 11 साल जो है, 23 साल ज्योति बासु रहे मुख्यमंत्री, 11 साल बुद्धदेव भट्टाचार्य रहे, उनका देहांत हो गया। Gandhian Shobhana Ranade passes away at 99। So renowned social worker Shobhana Ranade, जो कि गांधी जी को मिली थी when she was 18 and uh, she was awarded Padma Bhushan in 2011. So Jamnalal Bajaj Foundation uh, awarded the Jamnalal Bajaj award for development and welfare of women in 2011। Next आपका Sarah Abraham, promoter of contemporary Indian art, passes away, ठीक है जी। Former England batter Graham Thorpe, ठीक है, अपने समय के बहुत फेमस प्लेयर हैं और कोच भी रहे हैं, 100 टेस्ट के लिए इंग्लैंड के लिए, उनका देहांत हो गया है, ठीक है। Prime minister Modi extends condolences जो है श्रद्धांजलि अर्पित की to the family and admirers of Indian classical dancer doctor Yamini Krishnamurthy, ठीक है जी, who passed away at the age of 84। So Bharatanatyam और कुचिपुड़ी में बहुत फेमस कह लीजिए डांसर थी। पद्मश्री मिला 1968 में, पद्म भूषण 2001 में, पद्म विभूषण मिला 2011 में, which are among the highest civilian awards of India. Second highest civilian award इनको मिल रखा है। संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड इनको 1977 में दिया गया, ठीक है जी। So she was born in 1940 in present day Chittoor district of Indian state of Andhra Pradesh. Published autobiography a passion for dance in 1995। चलिए बुक्स की बात कर लेते हैं। बुक्स में books on South Asian migration to be release soon. A book title South Asian migration report, remittances, resilience and rehabilitation. इसमें जो ऑथर हैं, ठीक है जी, उन्होंने ये कहा है कि जो ये साउथ एशिया में माइग्रेशन है उसको अलाउ किया जाना चाहिए, ठीक है। साउथ एशिया मतलब जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ठीक है, ये जो हमारा पूरा रीजन है, international institute of migration and development. So argues for the freedom of mobility of migrants within the countries of South Asia, South Asian Association of Regional Cooperation, SAARC, ठीक है, जिसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, ये सारे देश आते हैं। Rajya Sabha MP Bhim Singh latest book 75 great revolutionaries of India. तो राज्यसभा के जो डिप्टी चेयरपर्सन है हरिवंश नारायण सिंह, उन्होंने इस बुक का कह लीजिए को लॉन्च किया, ठीक है, book by MP Bhim Singh. Soumya Swaminathan releases autobiography of actor activist Kalpana Shankar. So chairperson of M S Swaminathan research foundation और बेटी हैं, ठीक है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन की बेटी हैं और जो है उसकी चेयरपर्सन भी हैं, ठीक है, M S Swaminathan research foundation की, और फॉर्मर डब्ल्यू एच ओ की चीफ साइंटिस्ट भी हैं, खासकर अगर आपको याद हो कोविड के समय पर, ठीक है। और release scientific entrepreneur empowering millions of women, और ये जो डॉक्टर शंकर की जो जर्नी है उनको दर्शाती हैं through her NGO hand in hand India, her contribution to micro finance and rural development. National space day, ठीक है जी, नेशनल स्पेस डे 23 अगस्त को, आ, सपनों की उड़ान, the launch of this. And education minister Dharmendra Pradhan releases an e magazine सपनों की उड़ान, national space day in collaboration with NCERT.
First anniversary of the Chandrayaan three on the lunar south pole, current theme of the magazine space. Next आपका Tarun Chugh's book Modi's governance triumph released. So general secretary हैं बीजेपी के, उनकी बुक है Modi's governance triumph reshaping India's path to prosperity was released in New Delhi. The book offers an in depth exploration of the visionary initiatives और जो भी रिफॉर्म्स लिए गए हैं सरकार के द्वारा अंत्योदय मिशन को लेकर, उसके बारे में इसमें मेंशन किया गया है। नेक्स्ट आपका find your calling the Bovra boys, Indian air force के जो कह लीजिए हमारे ऑफिसर्स रहे हैं, जाबाज रहे हैं, उनके बारे में ये एक कॉमिक बुक है, ठीक है, बच्चों को, बच्चों के लिए। Air chief marshal V R Chaudhari, chief of air staff, launch the first comic book in the heroes of Indian air force titled heroes of Indian air force volume one. Find your calling is about life of legendary air Indian air force marshal Arjan Singh. अब मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में आज का चौथा क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन मैंने छोटे छोटे फैक्ट्स हैं, ठीक है, गूगल करेंगे मिल जाएंगे। इंडियन एयरफोर्स में ये जो मार्शल रैंक है, इंडियन एयरफोर्स मार्शल है, ये इंडियन आर्मी में इक्विवेलेंट कौन सा रैंक है, ये आपको पता है। अभी रिसेंटली एक मूवी भी आई थी अगर आपको याद हो, और वो कौन सा रैंक है, ठीक है, जो चलो बता ही देता हूं, सैम मानिक शाह जी को मिला हुआ है, ठीक है, कौन सा रैंक है जो हाईएस्ट रैंक है, इवन आर्मी चीफ से भी ऊपर जो कह लीजिए वो रैंक होता है, वो कौन सा रैंक है वो कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप लिखेंगे, और इक्विवेलेंट रैंक नेवी में कौन सा है वो भी लिखेंगे। ये तो इंडियन एयरफोर्स का हो गया, तो ये इंडियन एयरफोर्स मार्शल है, ये ध्यान रखना, ठीक है, अर्जन सिंह। तो ये इनके पास वो इंडियन एयरफोर्स में एकमात्र ऑफिसर हैं जिनको ये रैंक मिला हुआ है, ठीक है। So second story title the Boyra boys, ठीक है, ये आपका 1970 इंडो पाक वॉर की एक uh, कहानी है, तो आप गूगल करेंगे आपको मिल जाएगा स्टोरी। मोटा मोटा जो बांग्लादेश में जो मुक्ति बाहिनी थी या जब उस समय वहां पर वॉर चल रही थी, उस वहां की कहानी है ये, उसके बारे में इस कॉमिक बुक में बताया गया है। नेक्स्ट आपका Piyush Goyal launches India at hundred envisioning tomorrow's economic power house by professor K V Subramaniam, जो कि पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में भी सर्व कर चुके हैं। So how India could achieve 55 trillion dollar, ठीक है, बहुत मतलब आप ये मान के चलो बहुत एम्बिशियस है 55 ट्रिलियन डॉलर। अभी हम 3.8 या 4 ट्रिलियन डॉलर मान लो मोटा मोटा, तो 4 ट्रिलियन डॉलर से 55 ट्रिलियन डॉलर, और कितना समय, 23-24 साल में, कितने गुना, लगभग 13 से 14 गुना इंक्रीज करने की बात कर रहे हैं आज से। इट इज इट अगर ये होगा मतलब इट वुड बी, जैसे कहते हैं इंडियन इकोनॉमी में रॉकेट लग गया, so that would be the case. अब ये बुक जो है उन्होंने लिखी है कि वो अचीव कर सकते हैं हम, ठीक है, बहुत बहुत एम्बिशियस टारगेट।
PM Modi praises Parimal Nathwani's book Call of the Gir on Asiatic lions and conservation efforts. तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अप्रिशिएट किया the book Call of the Gir written by Rajya Sabha member Parimal Nathwani, और विविड फोटोग्राफी है, नैरेटिव्स हैं to highlight the urgency of conservation efforts. ठीक है जी, तो ये था आज का सेशन। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. I hope these sessions are helping you. If you find anything which uh, on a very uh, I, I would say on a very frank level, on a very uh, base level, अगर आपको लगता है कि कोई भी चीज यहां पर इंप्रूव करने की जरूरत है, please do let me know in the comment section box if you feel that anything uh, needs to be improved. Uh, and that's all from my side. Next month मिलेंगे सितंबर के Current Affairs को लेकर। Till then thank you so much. मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, पढ़ते रहिए और ग्रो करते रहिए। Thank you.